हमले को तैयार इस्राइल देखते रह जाओगे खामनेई एक अक्तुबर 2024 को भले ही इरान ने इस्राइल पर 200 बलिस्टिक मिसाइल इंदाग कर दुनिया को चौका दिया हो लेकिन अब इरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खबर आ रही है कि इस्राइल अब इरान का हाल हिजबुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है इस्राइल में पिछले 9 दिनों से एक ऐसे हमले की खौफनाक और भ्यानक तयारी चल रही है जिसके बारे में शायद इरान को पक्के तोर पर पता नहीं है इस्राइल के प्रधान मंतरी नेतन याहू इरान पर हमला करने को लेकर अमेरिकी राष्टपती बाइडन से 50 मिनट तक बाच्चीत कर चुके हैं इधर इस्राइल के रक्षा मंतरी यॉव गैलेंट ने इरान पर हमले का ऐसा इशारा किया है जिसने पूरे मिडलीस्ट में हडकम मचा कर रख दिया है दावा किया जा रहा है कि इस्राइल के इस हमले की बनक मिलने के बाद से इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नीद उड़ गई है जरा देखे इस्राइल के रक्षा मंत्री यॉव गैलेंट ने क्या कहा है इरान को समझ नहीं आएगा क्या हुआ और कैसे हुआ यॉव गैलेंट ने कहा कि इरान पर इस्राइल का हमला घातक और सटीक होगा और इस हमले की इरान को बनक तक नहीं होगी इरान को समझ नहीं आएगा कि क्या हुआ और कैसे हुआ यॉफ गैलन का ये बयान इसराइल पर इरान के मिसाइल हमलों के जवाब में आया है सूत्रों की माने तो इसराइल इरान के प्रमुक तेल ठिकानों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है माना जा रहा है कि यह हमले इरान के अर्थविवस्ता को गहरा नुक्सान पहुचाने के लिए होंगे तोकि इरान की बड़ी आर्थिक ताकत उसके तेलशेत्र है इसके अलावा इसराइल इरान के परमानू ठिकानों पर भी बहुत बड़ा हमला कर सकता है पचास मिनट में हुई सीक्रेट डील उला दो इरान के अट्मी ठिकाने लगबख सौ घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं कि इरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमानू परिक्षन किया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने पिचले 120 घंटे में एरान में आयब हुकम और परमानू बंका परिक्षन के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है इसलिए बाइडन और नेतनियाहू ने 50 मिनट तक पून पर बाच्चीत के दौरान लगभग फाइनल कर दिया है कि अब इरान को 200 मिसाइल हमलों का जवाब जबरदस तरीके से दिया जाएगा भले ये कयास लगाय जा रहे थे कि अमेरिका इसराइल पर दबाव बना चुपा है कि वो इरान के परमानू ठिकानों को तबा नहीं करेगा लेकिन जब से अमेरिका को खूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम की आड़ में एटमी परिक्षन ही किया है तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके अटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी ज़ंडी दे चुका है ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे है अब ये भी जान लीजे कि इरान ने पाच अक्तूबर को क्या किया था इसराइल के साथ बढ़ते संगर्ज के बीच पाच अक्तूबर को इरान के सिमनान प्रांथ में रिक्टर पैमाने पर 4.6 तीवरता का भुकम दर्ज किया गया भुकम का केंद्र कथित तोर पर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था इरान के सिमनान प्रांथ के कावीर रिगिस्तान में इरान ने परमानू परिक्षन किया है ऐसे अब दावे किया रहे हैं भुकम के समय और परमानू सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अठकले लगाई जा रही है कि एरान ने परमानू बम का प्रिक्षन किया है दावों के मताबिक भुकम का केंद्र सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था भुकम के दौरान जिस तरहां की लहरे जमीन में उठती है ये लहरे वैसी नहीं थी ये लहरे वैसी थी जैसी न्यूकलियर विस्पोर्ट के बाद जमीन पर चलती है इसलिए दुनिया भर के रक्षा एक्सपर्ट's और वैग्यानिक ये दावा कर रहे हैं कि इरान ने परमाणू परिक्ष्ण किया है इरान ने इन दावों का खंडन नहीं किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि इरान ने आٹम बम का टेस्ट किया है यूनिट 9900 का वार प्लैन इरान पर अद्रिश्य हमला इरान पर इसराइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है इसमें हवा और समुन्दर के रास्ते सबसे बड़े भीशन हमले होंगे एक अक्तूबर को जब इरान ने बलिस्टिक मिसाईलों से इसराइल पर हमला किया था तो उस वक्त इरान की हाइपरसॉनिक मिसाईल फते 1 और फते 2 ने इसराइली सहने ठीकानों को काफी नुकसान पहुचाया था उस वक्त इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम, आयरन डोम, एरो टू, एरो त्री और डेविट सिलिंग सभी इरानी मिसाईलों को रोक नहीं पाय थे लेकर इसराइल के रक्षामंत्री का साब कहना है कि एरान का मिसाईल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहे हैं ज़रा देगे इसराइल डिफेंस पोर्स की जासूसी यूनिट 9900 को लेकर रक्षामंत्री यॉफ गैलन्ट क्या कह रहे हैं खबरों के मताबक इसराइल के रक्षामंत्री यॉफ गैलन्ट ने आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 के कमांडर से बातचीत किये दावा किया गया है कि एरान पर जबरदस्थ हमले का प्लैन आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने बनाया है इसके अलावा आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने इरान के टॉफ कमांडर पर हमले का प्लैन बनाया है जिसने 200 बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले का नित्रित्थ किया था खबरे ये भी हैं कि IDF की खूफिया यूनिट 9900 का वार प्लान इतना जबरदस्त है कि इसराइल के रक्षा मंत्री ने इस शारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ कब हुआ और कैसे हुआ अब सवाल उटता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमेटर गुरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई ने एलान कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है अगर जरूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है अब ऐसे हालात में सवाल उटता है कि क्या इसराइल इरान पर भीशन हमला करने का जोके मुठा सकता है इसराइली मीडिया के मताबिक अगर इसराइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले 5-10 सालों में इसराइल का वजूद ही मिट जाएगा और अगर इसराइल इरान को तभा कर देता है तो इसराइल अगले 10 सालों में पूरे मिडिली इस्ट में सूपर पावर बन जाएगा